ओम श्री गणेशाय नमः। राधे राधे दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल Vrat Katha Astrologer में स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम मई और जून की पुत्र प्राप्ति की सम डेट की जानकारी दे रहे हैं। दोस्तों, इन डेटों का अगर आप सही प्रयोग करते हैं तो निश्चित ही आपको मन वांछित संतान की प्राप्ति होती है। दोस्तों, सबसे पहली जो डेट है 2 मई की रात और 3 मई की सुबह दसवीं तिथि 2 बजे से 4 बजे तक का समय आप प्रयोग कर सकते हैं। 3 मई दसवीं तिथि दिन में 12 बजे से रात को ग्यारह बजकर पच्चीस मिनट तक का समय आप प्रयोग कर सकते हैं। 5 मई द्वादशी तिथि दिन में 12 बजे से शाम को 5 बजे तक का समय आप प्रयोग कर सकते हैं। 9 मई द्वितीया तिथि रात को 9 बजे से 4 बजे तक का समय आप प्रयोग कर सकते हैं। 10 मई की रात और 11 की सुबह चतुर्थी तिथि रात को 3 बजे से 4 बजे तक का समय आप प्रयोग कर सकते हैं। 12 मई की रात 13 की सुबह षष्ठी तिथि रात को दो बजकर चार बजे तक का समय आप प्रयोग कर सकते हैं। 13 मई षष्ठी तिथि दिन में 12 बजे से रात को दो बजकर पचास मिनट तक का समय आप प्रयोग कर सकते हैं। 17 मई दसवीं तिथि रात को 9 बजे से 4 बजे तक का समय आप प्रयोग कर सकते हैं। 19 मई द्वादशी तिथि रात को 10 बजे से 4 बजे तक का समय आप प्रयोग कर सकते हैं। 24 मई द्वितीया तिथि रात को 9 बजे से 4 बजे तक का समय आप प्रयोग कर सकते हैं। 26 मई चतुर्थी तिथि रात को 8 बजे से 4 बजे तक का समय आप प्रयोग कर सकते हैं। 28 मई षष्ठी तिथि रात को 9 बजे से 4 बजे तक का समय आप प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों, अब जून महीने की पुत्र प्राप्ति की सम डेट 3 जून द्वादशी तिथि दिन में 12 बजे से रात को बारह बजकर उन्नीस मिनट तक का समय आप प्रयोग कर सकते हैं। 7 जून द्वितीया तिथि रात को 9 बजे से 4 बजे तक का समय आप प्रयोग कर सकते हैं। 9 जून चतुर्थी तिथि रात को 9 बजे से 4 बजे तक का समय आप प्रयोग कर सकते हैं। 11 जून षष्ठी तिथि रात को 9 बजे से 4 बजे तक का समय आप प्रयोग कर सकते हैं। 12 जून षष्ठी तिथि दिन में 12 बजे से शाम को 4 बजे तक का समय आप प्रयोग कर सकते हैं।
16 जून दसवीं तिथि रात को 8 बजे से 4 बजे तक का समय आप प्रयोग कर सकते हैं। 23 जून द्वितीया तिथि रात को 9 बजे से तीन बजकर पच्चीस मिनट तक का समय आप प्रयोग कर सकते हैं। 24 जून की रात 25 की सुबह चतुर्थी तिथि रात को डेढ़ बजे से 4 बजे तक का समय आप प्रयोग कर सकते हैं। 25 जून चतुर्थी तिथि दिन में 12 बजे से रात को 11 बजे तक का समय आप प्रयोग कर सकते हैं। 26 जून षष्ठी तिथि रात को 9 बजे से 4 बजे तक का समय आप प्रयोग कर सकते हैं। 30 जून दसवीं तिथि रात को 9 बजे से 4 बजे तक का समय आप प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों, ये हमने मई और जून की पुत्र प्राप्ति की सम डेट की जानकारी दी है। साथ ही दोस्तों, आप अपनी जन्म कुंडली का विश्लेषण अवश्य करवाएं, जिससे कि आपको पता लग सके कि कौन से महीने से आपका योग बन रहा है, उस महीने में आपको सम डेट का प्रयोग करना है, तो निश्चित ही आपको मनवांछित संतान की प्राप्ति होगी। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप सभी को ओम श्री गणेशाय नमः।